पूर्णिया लोक सभा छेत्र से बीमा भारती आर जेडी के उमिद्वार हैं जो लगातार चुनाव परचार कर रही हैं और अभी गाउं गाउं घूम रही हैं हमारे साथ मौझूद है बीमा जी इस बार मुद्दे क्या है चुनाव के लगातार आप चुनाव परचार भी कर नहीं है पहले जेडियू में थी अब आर जेडी में आ गई और अभी लोक सभा से चुनाव भी लड़ रही है बिल्कुल है सबसे पहले तो जो हमारे राष्टिया ध्यक्ष है आधन ये लालो परसाद जादव जी और जो हमारे पितातुल है जो उनका सन है प्यार मुझे मि करना चाहती हूं और जनता का सेवा हम करेंगे जिस तरह से हम रुपोली में सेवा किये हैं लगातार एक बार नहीं पाचमा टर्म मुझे यहां के सन प्यार दे करके विधान सवा भेजने का काम किया है हमने जनता का सेवा किया है और 2019 से निर्दलिय से लेके आभी तक अबिद से हमको जिताने का काम क्या हमने विकास किया है यहां से आपकी लड़ाई किसके साथ है क्या पपू यादव के साथ लड़ाई है या फिर संतोस को स्वाहा से हैं किसी से लड़ाई नहीं है और डारेक्ट हम जनता का दालत में जा रहे हैं और सभी जनता से सना प्या प्रवी लगे वोडिंग कि अन्य वस्त्री के अब कहां से रहेंग हैं तो याज मेरे साथ रहते हैं मेरे साथ रहते είναι कि ऐसा WEK नहीं है और हम आपने ग्रति बीच में रहेंगे हम अपने जंता के साथ अगर वह कांग्रेस का सिंबल लगाकर घुमेंगे का जंडा उनके परचार में दिखेगा तो जाहिर सी बात है जनता को थो कनफ्यूजन हो गए यह बिल्कूल उस पर जो है करवाई होगा अप्रकिक तरफ से हमारे जो कंग्रेस के परदे सद्यक्षा उसका बयान भी आ है उस पर करवाई भी होगा और पार्टी से निकाला जाएगा यह कह रहा है कि हमारे नेता जो है वो प्रियंका गांधी है राहुल गांधी है और हम उनका साथ नहीं छोड़ सकते उनका जानेता राहुल गांधी थे और प्रियंका जी उनके साथ थे तो फिर क्यों ने उसका सब्सक्राइब करने ईस तरह से मुझे परतारित किया गिया आपके चैलंग के माधियम से वाध में है और सरकार में रहकर के जिस तरह से मेरे साथ हुआ है पूरे देश पूरे दुनिया जानते हैं इसको हमको नहीं लगता है कि दोहराने का जरुवत है और इसलिए हमको जनता का प्यार मिल रहा है जनता का असिन किर्पार मुष्पर है और जनता पर हम फैसला चोड़ते हैं कि यहां से रहे हैं और फिर एक बार जंता का असिरवाद उनके साथ है देखिए हमने कहा कि निर्दलिये सामने पूर्णिया के लोग सभा में ही रुपॉली विधान सभा आ रहा है तो जंता का से वाला गातार करते आ सभा में है करेंगे कि यहां बीजेपी का एजेंट बन करके महा गठवन्हन को हराने का काम करने का उन्होंने निर्दलिया है तो क्या उनको वापस ले लेना चाहिए या पार्टी को उनके खिलाफ करवाई करनी चाहिए। पार्टी को वापस लेकिन आपके नेता पर ही पपो यादा सवाल खड़े करें तेजस्वी यादो और लालु यादो के उपर कि उन्हों ने दोखा दिया जबरन ये सीट उन्हों ने ले लिया हमको बोल रहे थे कि आप मदेपूरा चले जाएए। पार्टी का जहां निरने होगा उसको वहाँ जाना चाहिए। अधिपूरा तो वहाँ पर उनका छेतर भी है वहाँ से चुनाव भी ले रहे हैं। कोई नई बात तो है नहीं। वहाँ जहां महागठवन्ना निरने करना चाहिए। तो सम्मान के साथ जाना चाहिए। इसमें कहाँ कोई मतुं को जाना चाहिए। आप यहाँ से जो झाब दने के लिए तियार है पुर्द्री लेता है का निरने करें आपको समर्थन है। तो ये थी बिमा भारती जो लगातार चुनाव परचार कर रहे हैं अपने छेतर में और साथ तोर पर यह कह रहे हैं कि पार्टी ने उनको कह दिया है पप्पो यादव के खिलाफ कारवाई होगी क्योंकि वो बीजेपी का बी टिम बनकर काम कर रहे हैं और सीधे तोर पर भीमा भारती ने यह कहा है कि उनका लोगों का शमर्थन काफी उनके साथ है और यही वज़ा है कि उनकी लडाई किसी से नहीं है बलकि जब रिजल्ट आएगा तो सब कुछ साफ हो जाएगा कि कौन किस पर कितना भारी पड़ता है